नमस्कार, Apurva's Kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ एक और बेकिंग आइटम की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आप लोगों ने क्रिसमस कैसे सेलिब्रेट किया, ये आप मुझे कमेंट करके बताएँ। क्रिसमस के बाद अब हम न्यू ईयर के लिए इस रेसिपी को बनाएँगे। आज मैं आपके साथ Banana Peanut Brownie की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं Banana Peanut Brownie कैसे बनाना है। इसके लिए सबसे पहले हम केलों को मैश कर लेंगे। यहाँ मैंने चार केले ले लिया है, इन्हें हम मैश करेंगे। आप देख सकती हैं सारे केलों को मैंने मैश कर लिया है। केलों को मैश कर लेने के बाद अब हम इसमें चीनी डालेंगे। हाफ कप वाले मेजरिंग कप से मैंने दो कप चीनी यूज़ किया है। ये बारीक कण वाले चीनी है, जिसे क्या ब्रेकफास्ट Sugar भी कहा जाता है। चीनी डाल देने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें और अब हम इसमें तीन चम्मच peanut butter डाल देंगे। मैंने घर में यूज़ होने वाले रेगुलर चम्मच का यूज़ किया है। Peanut butter डाल देने के बाद इसे मिक्स कर ले और अब हम इसमें चार चम्मच Cocoa Powder और एक चम्मच Vanilla Essence डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकती हैं सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें पहले से छाना हुआ एक कप मैदा और हाफ टी स्पून Baking Powder डाल देंगे। इसे मिक्स करके साइड में रख लें। एक तड़का पैन में मैंने दो tablspn butter और एक Chocolate का बार तोड़ कर डाल दिया है। लो फ्लेम में हम बटर को मेल्ट कर लेंगे। यहाँ मैंने सॉल्टेड बटर का यूज़ किया है। आप अगर अनसॉल्टेड बटर ले रही हैं तो तैयार इस बैटर में एक पिंच नमक ज़रूर ऐड करें। आप देख सकती हैं बटर और Chocolate अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसे Brownie के इस बैटर में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर तैयार है तो अब हम इसे सेट होने के लिए रख देंगे। एक बेकिंग ट्रे में मैंने पार्चमेंट पेपर रख दिया है। ऊपर से इसमें बटर लगाकर ग्रीस कर ले और तैयार इस बैटर को डालकर अच्छे से फैला दें। अब हम इसे बेक होने के लिए रख देंगे। अवन को मैंने पहले ही प्री हीट कर लिया था। अवन में ट्रे डालकर हम 180 डिग्री में आधे घंटे के लिए इसे बेक कर लेंगे। आधे घंटे बाद इसे अवन से निकाल ले। हल्की सी ठंडी हो जाए तब हम इसे ट्रे से निकाल कर सर्व कर लेंगे। पार्चमेंट पेपर निकाल लेना है। आप देख सकती हैं बहुत ही अच्छा ये Brownie बनकर तैयार है। बिल्कुल परफेक्ट ये Brownie बनकर तैयार हुई थी। आप इसे ट्राई ज़रूर करें। बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी है। तैयार है हमारा Banana Peanut Brownie। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं और वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले न जाएं, ऐसे ही इजी टू मेक और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। Thank you, thanks for watching.